दिवाली पर पटाखों से होने वाले धुएं और प्रदूशर से बचने के लिए सरकार भले ही पावंदी लगाती हो लेकिन तमिलाडू में कई ऐसे भी गाउं हैं जो आपसी सहमती से दिवाली पर पक्षियों की रक्षा के लिए पटाखे नहीं चलाते हैं आस्मान के नीचे खुली हवा में सांस लेते ये परिंदे तमिलाडू के इरोट के वेललोट सेंचरी में नजर आ रहे हैं इनको सुरक्षित रखने के लिए गाउंवालों ने पिछले 14 सालों से दिवाली नहीं मनाई है यहां आक्टूबर से जनवरी तक कई प्रजातियों के पक्षी प्रवास करते हैं पटाखे की आवास से पक्षी डरते हैं और पक्षियों को बचाने के लिए आसपास के गाउं के लोग दिवाली पर पटाखे नहीं जलाते हैं ताकि पक्षियों को सुरक्षित रख सकें क्योंकि पक्षी पटाखों की आवास से डर जाते हैं और बढ़ते प्रदूशन और खतनाक स्मॉक का सर इनसानों के साथ परिंदों पर भी नजर आता है इंसानों को भी पटाखों से हुने वाले धुएं से सांस लेने में दिक्त होती है और ऐसे में पक्षियों को बचाने की गाउवालों की ये पहल काबले तारीफ है Bureau Report, Go News